नमस्कार आदाव शस्त्रियाकाल सवागत है आफ सभी क्रिकेट प्रसंसकों का NPL ओपिनियों के आथ C.V. women versus गुजरात women के इस वीडियो में तो अपने इस वीडियो में हम बात करेंगे कि NPL ओपिनियों पे आप कैसे इस मुकाबले में अपना opinion लगा कर खूब धेर सारे पैसे अपने जोली में डाल सकते हैं खेलने का प्रोसीजर क्या है और फिर RCB Women और कुजरात Women के प्रिब्यू पर नज़र डालेंगे और इस मुकाबले के कुछ सवालों पर भी गौर फर्माएंगे कि कैसे उन सवालों का जवाब देकर आप आपा आसानी से खूब सारे पैसे MPL उपीनियों पे जीज सकते हैं तो सबसे पहले जो सवाल आपके जहन में आ रहोगा कि गुरू ये तो बताते चलो कि MPL उपीनियों पे इन्वेश्ट कैसे करें तो इसका जवाब हम देंगे लेकिन उस जवाब को देने से पहले आप सभी क्रिकेट प्रसंस को से यही आग्रह है यही अनुरोध है कि अगर आपको हमारे ये वीडियो पसंद आए हमारे अपडेट्स पसंद आए आगे तो वीडियो को लाइक चैनल को सस्क्राइब और नोटिफिकेशन की घंटी दवाना मद भूलिएगा तो गुरू आइए देख लेते हैं कि MPL उपीनियों पे आप कैसे अपना उपीनियन काफी आसानी से प्लेस कर सकते है जो सबसे पहला इस्टेप होता है कि आपको जिस मुकाबले में अपना उपीनियन लगाना है उस मुकाबले को सेलेक्ट कर लेना है तो उसके बाद कुछ इस तरीके से सवाल आपके स्क्रीन पर आजाएंगे yes या no में उत्तर देकर आपको अपना opinion लगा देना है फिर अपने opinion का आपको price set करना है जब आपका price set हो जाएगा जो कि 0.5 से लेके 9.5 के बीच में आप set कर सकते हैं तो आपको तीसरे step पे आ जाना है तो तीसरा step है कि आप number of quantity यानि कि number of share अपने opinion का खरिदना चाहेंगे अपने opinion का वो किस से multiply हो जाएगा आपके rate से उस हिसाब से आपको पैसा मिल जाएगा जो चौथा आपके screen पर आएगा वो ये दिखाएगा कि गुरू कितने opinion आपके place हो गये हैं कितने नहीं place हुएं जितने opinion प्लेस हो गया है भाईया वो आप बीच में कभी भी sell कर सकते हैं अगर opinion आपके हिसाब से नहीं जा रहा है और जो दूसरा दिखाएगा वो ये दिखाएगा कि कितने नहीं place हुएं उनको आप cancel कर सकते हैं प्लेस कब होगा opinion जब आपके opposite कोई opposition मिल जाएगा यानि अगर आपने 6 rate लगाया है यस किया है कोई no किया है उसी सवाल का answer और 4 rate लगाया है तो opinion प्लेस हो जाएगा ये पूरा procedure था MPL opinion पे अपना opinion trade करने का तो आईए अब इस मुकाबले के उपर चर्चा कर लेते हैं सबसे पहले pitch report पे नज़र डाल लेते हैं अगर हम बात करें pitch की तो M.China Swami Stadium पे मुकाबला है आपको भी पता है कि यहाँ पर कुछ बताने को रहता नहीं है batting fest होने वाला है खूब सारे run बनने वाले हैं ये last 5 मुकाबले के scorecard है आप देख सकते हैं वीडियो को रोक कर अब आजाते हैं probable 11 of RCB team के उपर भाईया पिछला मुकाबला RCB team जीती हुई है जिस वज़ा से कोई भी तबदीली अपने playing 11 में नहीं करने वाले हैं अब बात कर लेते हैं players to watch out की यानि कि मुख्य खिलाडी RCB की team के कौन-कौन से हैं यहाँ पर main बल्ले बाजो की बात करें तो मन्दाना, Divine, Richa Ghost, Alice Ferry आपको दिखेंगी मुख्य स्पीनर्स में जॉर्जिया विरहम, S. Molinux, आसा सोबना जिन्होंने 5 विकेट पिछले मुकाबले मिलिया था स्रियंका पाटिल वहाँ तेजगेदबाजों की बात करें तो main तेजगेदबाज इनकी जो है वो रेनुका सिंग है उनका साथ Divine देंगी और फिर Divine और Alice Ferry देंगी देथोबर्स में कुछ फिक्स नहीं रता जॉर्जिया विरहम से भी करा लेती है स्रियंका पाटिल भी कर देती है मोलीनक्स भी कर देती है जिस पर भरोसा आ जाए मंदाना को उस दिन उससे वो डेथोबर्स ऑपरेट करा लेती है ये आगे आपके स्क्रीन पर संभाविती 11 किसका गुजरात विमेंट टीम का अगर हम आप बात करें इस टीम की तो बहुत कमजोर है on the paper RCB के मुकाबले बड़े नाम भारती है नहीं सिर्फ और सिर्फ आपको हरलीन देवल दिखेंगी इशने राना दिखेंगी उनके अलावा कोई भी बड़ा नाम भारती नहीं है वजह से प्लेइंग लोन में बहुत तबदीली भी नहीं करने वाले है अगर हम इनके मुक्ष बलबाजों की बात करें तो वो बित मुनी इनकी कप्तान है एलिस गाडनर उलवाड हरलिन देवल में इन स्पीनर्स में एलिस गाडनर ही दिखेंगी तनुजा कानेवर, इशनेरान डी हमलता और हरलिन दोल साथ निभा सकती है मुक्ष तेन गेजबाजों की बात करें तो एल ताहू के ब्राई से मेगना सिंग वहीं डेथोबर्स में गाडनर स्योर है कि करेंगी करेंगी एसराडा और ताहू भी कर सकती है तो आईए एक नजर हम डाल लेते हैं कि कल के मुकाबले को लेकर कैसे कैसे सवाल आप MPL उपीनियों पे पा सकते हैं और कितने आसानी से उन सवालों का जवाब देकर आप अपने जोली में खूब सारे पैसे डाल सकते हैं तो अगर हम बात करें पहले सवाल की जो आपके स्क्रीन पर दिखा रहा है कि बैंगलोर टू विन दे मैच परसेस गुजरात तो मेरे हिसाब से इसका उपीनियन यस होना चाहिए मैच अनालसिस के हिसाब से क्योंकि बैंगलोर की टीम ऑन दे पेपर गुजरात से मजबूत है आप अपना उपीनियन का प्राइस सेट कर सकते हैं क्वांटिटी बेच सकते हैं और उपीनियन प्लेस हो जाएगा बात करें दूसरे कोश्चन की तो विल बैंगलोर इसको more success क्या आप बैंगलोर जादा चक के गुजरात के मुकाबले मारेगा बैंगलोर की बलेबाजी भाईया काफी बिद्वनसक है जिस वज़ा से इसका भी उपीनियन मेरे हिसाब से यस है प्राइस सेट करिए क्वांटिटी बेचिए और फिर आप अपने उपीनियन को प्लेस कर दीजे तीसरे सवाल की बात करें तो क्या बैंगलोर जादा चोके गुजरात के मुकाबले मारेगा तो जब बिद्वनसक बलेबाजी है तो चोके भी बैंगलोर को जादा मारने चाहिए तो मेरे हिसाब से इसका भी उपीनियन यस है प्राइस सेट करिए क्वांटिटी बेचिए और फिर आप अपना उपीनियन प्लेस कर देंगे तो ऐसे ऐसे सवाल मिलेंगे जिसका आप आसानी से जवाब दे सकते हैं अपने मैच अनालसिस के हिसाब से यह मेरा मैच अनालसिस था आपका मैच अनालसिस जो कहेगा उसके हिसाब से आप अपना लगाईएगा तो यह था अमारा MPL उपीनियो का गुजरात वर्सेज रसी भी मुकाबले का वीडियो अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक चैनल को सस्क्राइब और नोट्रिफिकेशन की घंटी दबाना मत भूलिएगा मिलते हैं आप से अगले MPL उपीनियो के वीडियो में तब तक आप अपना ध्यान दें सुरक्षित रहें स्वास्त रहें मस्त रहें जैन जै भारत